नमस्कार आप देख रहे हैं इंडिया न्यूज मद्धिप्रदेश शत्तेजगर और मैं हूँ आपके साथ दीपसी दिवेदी बड़ी बहस में आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है और आज भोपाल में बिजेपी प्रदेश कारव्याले पर बिजेपी कूर कमिटी की बै उसे भाजपा प्रदेश मुख्याले में बैटको का दौर चल रहा है आज भी प्रदेश के विभिन जिलो के भाजपा कोर ग्रुप्स को बुलाया गया था जिले के मुख्य पदाधिकारी और कारिकरता प्रदेश के शीर्स नेत्रित्व के साथ जिलो के राजनितिक खालात पर मन्थन किया गया मध्य प्रदेश विधान सभाचुनाओ 2023 की जीत को लेकर विजेपी और कॉंग्रिस दोनों ही दलों में आपको बता दे मैदानी तयारिया जो है वो शुरू कर दी हैं दोनों दलों ने माना ज़ा रहा है कि विजेपी की लगातार चल रही बैटकों में व विजेपी विशेश अभ्यान चलाएगी मंत्रियों से लेकर बड़े पदा धिकारी जीलों में केंदर सरकारिय की योजनाओं को लेकर जनता के बीच जाएगी और ऐसे में पाइटी अगले एक साल तक जमीनी अस्तर पर जादा से जादा कारिक्रम आयोज़ित करेगी इसके फीजदी से बढ़ा कर एक क्याउन फीजदी करना चाहती है वहीं बिजेपी की इन बैट को पर कॉंग्रेस ने चुटकी लिया है कॉंग्रेस जो है लगता चुटकी लेती हुई नजर आ रही है मतलब साफ है मिशन दोहजार तेस के लिए बिजेपी फुल फॉर्म में है त तक केबल भासडों में नहीं केबल टार्गेट नहीं इसको पूरा करना यह हम नीचे तक हमारे बूत विस्तार अब्यान के माध्यम से बूत का ससकती करन सक्षम बूत बनाने का हमारा जो टार्गेट है उसमें हमारी यह जो लीडर्शिप है इस काम को इंप्लिमेंट करने लीडर्शिप है चिंता करने वाली लीडर्शिप है तो उनसे बात्चीत समय समय पर होती है तो और क्या वंत्रसेंट बोट से हम लगातार इस दिसा में हमारे कदम आगे बढ़ रहे हैं और मुझे फूर्ण विस्वास है कि हम इस दिसा में मानि प्रधान मंतरी जी के नितर बाल के भाश्पा कारलाय में जीला स्तर की तावरतोर बेटके जारी है बेटके इसलिक की जारी क्योंकि दिल्ली में भाट्पा की कोर कमेटी की बेटक हुई थी जो फीड़ बेक नेतरतोर आरे से नेताओं के सामने आया वह आया कि नोकर्षाई भ्रस्ट हो चुकी परशाई सरकार को चला रही है तमाम जो शिकायतें दिल्ली पहुची थी दिल्ली दरबार में वहाँ से नस्यत मिली वहाँ से फटकार मिली अब बेटकों का दोर जारी हो चुका है जिला स्तर पर समनवाय और कौडिनेशन की बात की जारी जिला स्तर पर राय शुमारी की ज जा रहा है जिस प्रकार से जंता से दूरी सामने हारी जिस प्रकार से ब्रस्टाचार कि नहीने करता इमान सामने आ रहे इन सब को लेकर बेट का आए चीद को रही तक ये फीड़बेक लेकर दिल्ली चुरू होंगे बीजेपी काल तक बीजेपी जनता से जोड़ाब के और क्या-क्या कारक्रम चलाएगी इसलिए ये अभियान हमारा जो चलेगा उसको उसकी जर्चा करना उसकी तो चलिए इसे मुद्दे पर आज चोचा की शुरुवात करते हमारे साथ जो खास महमानें उससे आपका दारूफ करा देते हैं उमेश शर्मा जी हमारे साथ जोड़ रहे हैं प्रवक्ता बिजेपी सिधार्थ सिंग राजाओत हमारे साथ जोड़ रहे हैं प्रवक्ता कॉंग्रेस बहुत-बहुत स्वागत था आप दोनों लोगों का तो किस तरह का ये मन्थन चल रहा है सबसे पहले आप ये क्लियर कर दीजे अभी ना तो उनकी आयू ही है और ना उनकी बुद्धी मत्ता इस्ती है मैं बहुत का इसका ही को बन करा दीजे अब मैं नरेंज सालुजा जी की बात का तो कुछ उत्तर दूंगा नहीं मैं तो आज की बैसर के बारे में बहुत सीजे चुर्ण शब्दों में समझा देता हूँ अब आजकी बार्ची जनुता पड़़्ी ऑपना प्रवारी कार्वारी के जाकर सफ़से तरली हैं अब आजश्ट है संथे सिर्फ स journée भूत से लिख करता है वारती जिलता पर्की की सेलेशन रचना में प्रदेश की भी कोर कमेटी होती है जिलाइस्टर की भी कोर कमेटी होती है उसके अंदर हमारा जो जिलाइकाई का सिलेशन रचना में अपना वर्देशन करा गया नीचे हमारी हिकाई रचित हो गई है बोर्चा प्रकॉस्थों की और प्रकॉस्थों की उस्ते बारे पर शिचार करा गया बार्ति ज्रितापर्टी की जो कारिक्रम अभी निरचर डेश़ शिकाई के द्वारा धीज़ गयते और कारिक्रम का नीचे तक ट्रियानमंत की δंप लिए उसके बारे में विचार करा गया इस प्रकार की बैसकों में होती है पिरान के प्राव रहा है लगातार ये जो बैठकों का दौर चल रहा है विजे पी पाटी जो बैठके कर रही है उनपर आप लोग कई सवाल उठा रहे हैं और कई तरीके की बातें प्रवक्ता हो जाएंगे विद्ध कर दो जा रहे हैं अब आपने सुना कि उमेश्च शर्मा जी ने बता है कि यह बैठक जो हो रही है क्यों हो रही है कैसे हो रही है यह चीजे साफ हो गई है क्या कहेंगे इनकी बातों से तीन चार चीजे निकल के आ रही है एक तो जिस प्रकार से रावर को गमन्ड हो गया था कि मैं पुर्य ध्रम्मा को जीत प्रूंगा ब्रह्मा विष्णु महीज मेरे हाथ में रहेंगे अब कारण क्या इसके पीचे पूरा का पूरा ते पूरा इवेंट मैंजमेंट के तंपे ज हो क्ति लुए मननी है मुख्य मंतरीन नारेयल फोर्णे में माहिर है वहहर जगह छलते रहे अब इसी कारण कर आगे चलते हूए आप देखें तो आज प्रकार की भार्तिय है पाके पार्टी हैh एक नाराज भाजपा में बैटी हुईрах Article 322 मा नाराज वाजपा ऑग यहा पूरा एक रोश है वो पूरा दिल नी पहुचा जिस प्रकार से भी कहते भी और दूसरा एक और इस पहलो आपको बता दू कि आज की देखने नारायन तरपाटी जीन के एक बिदाइक से उनने स्वेम मीटिंग में ऐसे एक दरजन बिदाइकों है यह आबाज उठाई कि हम ज दूसरा पहलो देखे हैं तो ग्वालिय चंबल छेत्र के अंदर नहीं पूरे मद्ध्य प्रदेश के अंदर जहां जहां मादोर ओ जोतरा है इस इंदिया जी का जहां जहां पे वर्चस्त है वहां पे बारतियंता पार्टी के और संगर के कारिकर्पा लों गर बेंड़ गा किस प्रकार से कैसे कैसे हो आज दुखी हो के बैठे जिन्होंने संग की आपके जो दरियां बिशाई है जो साखा लगी उसमें ठीक है अब आपने इतनी सारी बाते कहिए तो थड़ा उमेश शर्मा जी से पूछ लेते हैं उमेश शर्मा जी कितनी बिजेपी पाठी है देखे कई पांच बिजेपी पार्टियां उन्होंने बता दिया है सिद्धा सिंगी बार्टी जरता पर्टी में तो चाहें माननी लरेंद्र मोदी जी हो या अमिशाद जी हो शिवरास चोहान जी हो या विश्णुदत्य शर्मा जी हो मुलीदर राओ जी हो या कैलाश पिजे बार्टी जरता पर्टी में ये सभी लोग एक कार्यकरता के नाते हैं और भार्टी जरता पर्टी के कार्यकरता के नाते भार्टी जरता पर्टी संगठन के विश्पार के लिए काम करते हैं और भार्टी जरता पर्टी की केंडर की और राज्य की सरकार की लोग कल्यानकारी योजनाव करिया नीचे तक हो इस बात की प्रतिवद्दता के साथ चिंता करते एग बात अब मैं दूसरा शिर्दार्स चीपी बात का सिल्सिले वाँ जबाब देचा हूँ है ना पार्टी जिनता पार्टी के घर की तरफ तो आज चक्टकी पार्ट कर देखना बंद करिये थोड़ा सा अपने जिर्वान में राचिए आपने क्या करा कि कांगरे पार्टी का घर घर कलो अभियान प्रार रख हुआ आज से दो मेहीं सब्ता विस दिन पहले कमलाठी जै जिवाज के मज़ पर चलीग पुर्टी है कमलनाठी को तीम करकताओं के घर मिलने जाना था वो भी लोटते समय मिलने जाना था जनला रपौकणाई क Midi не आज सी कर लिए घर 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 चलो अभियान को तो खुर्ते की जियम में जाना जिद्विजे सिंजी बैसे से शामला गिल पर जाकर सिवराज सिंजी की चोख़त पर महा मंदलेश्वर कमलनाजी आते हैं और जिद्विजे सिंजी को वास देते हैं कि शेप्रवचों का भी तुमको इस बात की आग्या नहीं दी गई है कि तुम यहाँ बैठो जिद्विजे सिंजी जब प्रसिपस्ट में करते हैं तो कमलनाजी कहते हैं जिद्विजे सिंजी को गरपाउश्या देते हैं अपनी समझा पर जाओंगी लेकिन उमेश शर्मा जी आप से पहले पूछना चाहूंगी कि यह जो लगातार बैठो का सिलसिला चल रहा आपने बताया कि किस तरह से महतोपुन्ट विंदू पर जो है चर्चा की जारे आप से इसलिए समझना चाहूंगी और इसलिए यह सवाल बनता भी है चुकि आपने कई बड़े वादे किये प्रदेश में और प्रदेश की जनता से तो क्या वो वादे सही तरीके से जनता के बीच पहुच पारे क्योंकि तमाम शिकायते भी आती हैं अगर स्वास्त की बात करें पानी की समस्या की बात करें तो इस तरह की तमाम शिकायते भी आती हैं उन शिकायतों को दूर करने के लिए आप लोगों ने क्या रोड़ मैप क्या रड़नीती तयार की है वो ज़रा पहले आप बता दीजे सब्सक्राइब करें जो 17-18 साल का शासंकाल है प्रफिवर्दता के साथ हमने एक इस वाइदा पूरा करा है हमने कहाता कि क्रश्टी को लार के दंदले परिवर्टी करेंगे इस समय ऐसा भी साजिए अब कांग्रेश पार्टी की सरकार गवा करती थी घारा क्षिश्ट के और परता एक दौन को मघ्टमंतरी जी ने बारा करा 10 करा साथ करा उस पांक्रएव उस finger इसाल शिरक जिसांस और ऐसे आकडि के बिएний इs बॉट्पी लिए काज़ी व मुद्पी जी एक से कर दो इसमेंदेश के अंदर आगर आगा है तो यह मुद्पी जिप्रासिंग चोहान के कॉशन है बारती जिल्टापार्टी के मुस्केमेंटरी ने ये करा कि जो पतन दीना का प्रीमेंट समलनाज की सरकार नहीं पर पाई थी सबसे पहले आकर कि इस्टानों भी शुष करा और कुरेना के संजटकान के बावजोड़ भी स्टीन सो करोड रूपे जो है ताकत पुर्वक मेंगा इडिकाया है कमलनाज जी जिस सरकार सो प्रपंची मेंचर आई थी और चाहा था कि मुक्ट्य मंट्री कन्यादान योजना का 50,000 का 50,000 का इत्यावन अजार कर देंगे जितनी भी वादे किये गए थे वो सारे वादे पूर्पंची मेंगे कर लिए गये हैं और इसके साथ ही आप मंद मंद मुस्कुरा रहे हैं वह भी बताईए लेगे एक मुंगेरी लाल के अपने केंडर में बैट के दिखाते हूं और एक अभी हमारे है जो मंद्द प्रदिस के अंदर है सेख चिल्ली यह हमारे चंबल में कावत है मुंगेरी लाल कैसिंस अपने और सेख चिल्ली की कहानिया आप में इस तुनी होंगी चाहिए बच्पन में पहली बात तो मैं आपको इक चौक आने वाला वह बता दूए नीती आयोग की जो रिपोर्ट आई है उसमें प्रतिशक पैसा केंडर देती है और 40 प्रतिशक पैसा कोई भी योजना के लिए वह राज्यसाशन देता है तो मेरे पास पूरी नेती आयोग की रिपोर्ट रखी है आप नारियों किसने भी पोर लो आप आयोग इवेंट किसने भी करा लो आप जाके अख़बारों में कितनी हुई है जिस समय पे हमारे आती वर्षा होके बार फेड़ित छेतर थे 35 पुल भैगए भारत्री जन्ता पार्टी के कारेकाल के और यह भी बोल रहे थे कि मानिय दिग्वे सिंगी को जो नाम लेके सर्मोदित कर रहे थे तो मैं इंको संग्यान में बतातू कि जब मान कि इस दिन पैदा होता है तो जिस दिन पैदा होता है उसी दिन 50,000 के करजे में चला जाता है यह अपनी जो खूबियां और यह जो पूरा गोलगान कर रहे थे मैंना भी आप ते क्या चाता कि भारतियंदा पार्टी के किसी ने प्रवक्त है किसी भी बड़े नेता को आप कि इनको जो शिख्छा दी जाती है इनके आपर जो पूर्लियों की दोग पलाई जाती है जिस प्रकार से बच्चे को हम लोग चोटे पर ग्राइब बाटर पिलाते तो इनको संगवत बच्पन से ही पूर्लियों मैं और उसमें दोनों जो भूने दी जाती है जूट की दी इनके पास जाता है नहीं नीती आयोप का है नहीं इनके पास एंसी आर्बी का है नहीं आप एंसी आर्बी की रिपोर्ट देखेंगे तो 7,000 आज से 32 नावालिक बच्चियां आदिवासी बच्चियां मत्रप्रदिस्ते गाइब हैं और टोटल मिलाके 13,000 के उपर हैं उसमे बात नहीं करते हैं लारली बच्चियों के लिए बैनर कोश्टर लगाके करोड़ खर्च करते हैं ठीक है उमेश जी बहुत-बहुत-बहुत-बढ़े आरोप लग रहे हैं आप पर और कई बड़े आरोप लग रहे हैं ऐसे में जब दिगविजे सिंग ने मुक्यमंत्री का पच्चोड़ा था तब कितना करजा था और अब वो करजा किस तरह से बढ़ गया तीन लाग पच्चिस करोड़ का करजा जो है बढ़ गया ये बतारे सिद्धाद सिंग जी क्या कहेंगे और तमाम ये जो बड़े आरोप लगे हैं सरकार तक बीजेपी जन्ता से जोड़ाता है और ये जो करद दिया जाता है ये जो दिड़ दिया जाता है इसे लिए शिविलिक से करज जाता जाता है सरकार की कुट्विल को दिशा जाता है सरकार की साथ को परखा जाता है और उनको मालूम है कि ये सरकार जो है इमानदार सरकार है और ये सरकार जो ये एके पाइसे का खर्शी जोगा वो जन्ता के शल्यान के लिए शर्च करेगी तो हमको इस वासी तो कशेशन तारी होती है कि हमारे माधे पर कितना सर्जा चल गया यह कर जागर चेगा तो मदर्वेश की जन्ता के लिए करा जा रहा है तो हम सरकार के ला रहे पर प्रशून की दुखान को नी के ला रहे कि हमको चावज सो रुपे खनी उल्खिलों खरीदना है और इस तो दस रुपे में बैशना है ऐसे तो सरकारों नीशन थी तो सरकार को सिबता के साथ अखना काम कर रही है अभन के लिप सब्सक्रार यह करहा है यह हमारी आलोचना का छेसं करने है लगातार आपके बैटकों का दौर चल रहा है वरसो भी बैटकों का दौर चला आज भी बैटकों का दौर चला तो ऐसे में क्या कुछ रोड मैप 2023 के लिए तयार हुआ है एक बार में चाहूंगी वो दर्शकों को जरा बताएं यानि कि इस विश्वास से आप लोग लवरेज हैं कि आप लोगों को रोड मैप की जरूरत नहीं है जनता का जो विश्वास है वो आपने पूरी तरीके से हासल कर रिया है मुझे लगता है कि हमको बेतों आप मैलेज मैलेज से चुनाजी से जाते तो भी जैसी केसे थे हमने तो कभी नहीं का कि मैलेज मैलेज से चुनाजी से जाते हमको जल्टा का फरोशा हासिल करना है पूरे विश्वास से लबरेज नजर आ रहे हैं कि उन्हें रोड में आपकी जरूरत नहीं है वो चुनाव जीच जाएंगे 2023 में भी आप लोग किस तरह से जनता के बीच में जाने वाले हैं? पर यहां पर जाकर चार से पांच स्टेट की सीमाएं मिलती हैं अँड्यराज्यों की सीमाएं तो जो रोड मैँ था हमारा वो था युवाँ पेज युवाँ के लिए जदा से जदा रोजगार पहरा अधरा करना नई नई एकाहिया लगाना उसी के रोड में पे पुरा काम चला, 365 दिन में 365 हम लोगों ने जो हमारा मैनिफ्रेष्टो में जो तरवा सा, हमने 365 मैनिफ्रेष्टो के जो होते हैं, पूरिस की है, और आप देखे हैं, वमेची बात कर रहे थे, बिजली के बिल की, और अपना तरशी से रिलेटेट, तो 2,15 टुलेट, या लोगों का करज़ा माच्य आमिये कमल नाज़ीन है, जो आपने आपकी सरकार बनते ही, आप ंसको खारिश कर गिया, और आतने लोगों को नहीं दिया, और आपने क्या दिखाया, उनको क्या बेज रहें, किसी खाते में 5 रुपे गाई, किसी के में 5 रुपे अच्छा आपने किसानों का मुद्दा उठाया है तो 36 गड में आपकी सरकार है ना वहाँ पर किसानों की नाराजगी तो देखने को मिली थी दो दिन पहले ही वहाँ पर राकेश टिकेट को आने की जरूरत पड़ी उसके बाद से चीजे थोड़ी वहाँ पर संभलती हुई न जब किसान लगातार प्रदर्शन कर रहे थे और वहाँ पर राकेश टिकेट को पहुंचने की जरूरत पड़ी ऐसे में किसानों की नाराजगी आप वहाँ दूर क्यों नहीं कर पारें उनकी मांगों को पूरा क्यों नहीं कर पारें ने देखिए आप अगर देखेंगे तो हिंदुस्तान के अंदर अभी नंबर वन का तबगा मिलाए चत्रिस गड़ को और हमारे बगील साथ को के मंतरी और धीरे धीरे आप देखिए जब हमको बिल्कुल खजाने खाली मिलेते अभी आप देखिए अपकारी विवाग को पूरा ठेकेदारों के हाथ में बेच दिया है आप कोई से भी विवाग उठा के देखिए गा आज उसके अंदर बिल्कुल दीमत की तरह बिल्कुल चाट दिया है अपसर साही इस प्रकार से हावी है ब्रश्टाचार इस कडर हो चुका है कि आज जंदत रही मान कर रही है आप कभी किसी भी अपसर के पास जाएंगे आपकी कोई सुनवाई भी होगी हो उनके दलाल बेजे हुए हैं अप दुखाने खुली हुए ये फ्रेंचाइजी बात दी गई है तो खुल मिलाकर यहां पर लगातार आरोप प्रत्यारोप का दौर जारी हो गया है और एक दूसरे पर आरोप मरते भी दोनों पातिया नजर आ रही है एक तरफ जहां बिजेपी की तरफ से बैटको का दौर चुल रहा है तो दूसरी तरफ लगातार कॉंग्रेस पाति उस पर चुटकी लेती हुई भी नजर आ रही है लेकिन देखना ये है कि 2023 की बाजी कौन सी पाटी मार पाती है चलिए इसे के साथ बड़ी बहस में फिल हाल के लिए बस इतना ही आप देख तेरी एंट्या न्यूस